हालो फ्रेंज मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो आज हम बात करने वाले हैं डाइपटीज के पेशन्ट के बारे में डाइपटीज के जो पेशन्स होते हैं उन्हें अपने ब्रेकफास्ट का बहुत ध्यार लखना चाहिए ब्रेकफास्ट हम और उनका जो ब्लड शूगर है उनका जो लेवल है वो कभी बड़ेगा नहीं और जो डाइपटीज के लक्षण होते हैं वो भी घंबीर होंगी डाइपटीज के पेशन्ट को हमेशा घर का ही नाश्टा करना चाहिए और कम शकर और बसा वाला नाश्टा पक्का करके खास् ब्लड शूगे अगर साबस अनाश्टा ब्रेट है और ऑस्नेडील हो तो बहुत अच्छा है उसके साथ फल्ड भी हने बहुत बाइप ग्ली हो WAVA इसके लावा आप अपने ब्रिक फॉस्ट में अर्शी के भी या इसके पाउगोता भी तुल्यों कर सकते हैं इसको शिर्फ एक ही चमच ले इसमें जहे सारा खाईकर ओमेगा 3-50 ऐसे होती है आपको रुजाना अपने ब्रिक फॉस्ट में और फिल खाना ही चाहिए क्योंकि यह काईप्रीश की पेशन के रहे हैं उनके रहे साथी अच्छा होता है इन सब्सक्रीशों के साथ मदूली जोग्यों को पीना बसा जाला तुल्य भी पीना चाहिए जिससे उनकी श्रीशों केल्शन भी मोटा राता है अगर आप नाच्टे लिए गही खाते हैं तो हमेशा बसा रहे गही चुने कोई फ्लेबर वाला गही मत चुने क्योंकि इसमें बसा के साथ साथ शुगर भी होता है अपनी चाहे का काफी काफी में हमेशा दाल-चिली पाउडर मिक्स करें क्यूंकि इससे डाइबटीस के जो रोग है वो ठीक हो जाते हैं थैंक्यू सो मच तो वाचिंग माई वीडियो प्ली सस्क्राइब माई चैनल थैंक्यू सो मच बाबाई क्यूत्त बढ़ दो स स्क्राइब चैनल थैंक्यो 600 वो माज़ प्ली चाहे dapat